Hello guys, welcome to my channel bnsbeauty mantra। मैं स्नेहा आज आपके साथ इस मैनिक्योर पेडिक्योर के टॉपिक पे आई हूँ जो पार्ट टू है। पार्ट वन अगर आप लोगों ने नहीं देखा है जिसमें मैंने आपको नेल स्ट्रक्चर के बारे में बताया था तो आप उसको देख सकती हैं। ऊपर आई बटन को क्लिक करें और उस वीडियो के लिंक पे आप जाके उस वीडियो को आराम से देख सकते हैं ताकि आप लोगों को समझ में आ सके और फिर तभी आप मेरी इस वीडियो को भी अच्छे से समझ पाएंगे। तो, तो हम nail disorder के बारे में पढ़ रहे हैं। तो nail disorder में क्या है? Nail disorder is a condition cause by injury और डिजीजेस। जो nail disorder वो किस कारण हो जाती है, चाहे आपकी कोई इंजरी हो, चोट लग गई है आपको, या कोई बीमारी के कारण जो है nail disorder हो जाता है। पर कोई वाली बात नहीं है, nail disorder जो है आपके बाया ट्रीटमेंट्स और मेडिसिन के थ्रू जो है वो ठीक भी हो जाते हैं। First is bruised nails. Bruised nails के अंदर क्या है? Blood clot from under the nail plate forming a dark purplish spot. अब ब्रूज्ड नेल्स में क्या होता है आप लोगों का, जैसे किसी के ब्लड क्लॉट्स हो गए। जो ब्लड क्लॉट्स कैसे हो जाता है, कई बार जो आप लोग के कोई भी चोट लग गई नेल पर, किसी तरीके का कोई बाहरी सामान गिर गया, तो कई बार ब्लड क्लॉट्स वो जमा हो जाते हैं, जिसके कारण ये जो कलर है वो एक पर्पलिश फॉर्म में दिखना शुरू हो जाता है। मतलब पर्पलिश कलर में ये फॉर्म दिखता है, अपने पर्पलिश ब्लैकिश फॉर्म में ये होता है। तो ल्यूकोनीचिया, नेक्स्ट इज ल्यूकोनीचिया। ल्यूकोनीचिया में क्या है? स्पॉट्स और white spots, whitish discoloration of the nails usually cause by injury to the nail matrix. अब इसके अंदर क्या होता है, जैसे कि आप लोग पिक्चर भी देख पा रहे हैं कि इसके अंदर एक नेल्स पे वाइट लाइंस आपको दिख रही हैं इसके अंदर, तो वो क्या होता है, ल्यूकोनीचिया फॉर्म हो जाता है, वाइट कलर के स्पॉट्स पड़ने शुरू हो जाते हैं। ये जो होता है ये इसलिए होता है क्योंकि नेल मैट्रिक्स पे कोई इंजरी हो गई आपके, तब ये फॉर्मेशन होनी शुरू होती है। नेक्स्ट इज मेलोनीचिया। अब मेलोनीचिया क्या होता है? Darkening of the fingering nails और टो नेल्स। मेलोनीचिया में क्या होता है, इसके अंदर कोई चोट नहीं लगी होती, कुछ नहीं लगा होता, ये सिर्फ एक किसी बीमारी के कारण या डिजीज़ के कारण ये हो सकता है कि आपके नेल्स में जो है ब्लैक कलर की वो लाइंस पड़नी शुरू हो जाती हैं, जैसे कि आपको पिक्चर में भी दिख रहा है। नेक्स्ट इज ऑनिक्योफेगी। ऑनिक्योफेगी हम कैसे कहते हैं? बटर नेल्स। कई लोगों को बहुत आदत होती है, टेंशन हो गया, कुछ भी हो गया, वो अपने नेल्स बाइट करना शुरू कर देते हैं, तो उसको हम टेक्निकल नेम में क्या कहते हैं? ऑनिक्योफेगी।
Next is onychorrhexis. Onychorrhexis क्या होता है? स्प्लिट ऑफ ब्रिटल nails. देखो स्प्लिट ऑफ ब्रिटल nails कब हो जाते हैं? देखो आपके कमज़ोर nails हैं जिसमें कि तो आपके nails क्या हो जाते हैं, बीच में से कटने लग जाते हैं, आपको पिक में भी दिख रहा है, या फिर आपके कोई ऐसी चोट लग गई है जिसकी वजह से आपका nails टूट गया है, तो उसको क्या कहते हैं हम टेक्निकल नेम में ऑनिक्योफोरिक्स, ऑनिक्योरिक्स, सॉरी ऑनिक्योरिक्स। Next is plicated nail. Plicated nail क्या होता है? आप फोल्डेड नेल होता है, highly curve nail plate often use by injury to the nail matrix may be inherited. अब देखो कई बार ये जो है क्या होता है, नेल जो आप लोगों को दिख रहा है कैसे अंदर की तरफ मुड़ गया है, बिल्कुल स्किन में चला गया है। ये जो है मैट्रिक्स को भी दिक्कत करता है, कई बार इसके जो है जैसे बहुत आपको इंजरीज भी हो जाती हैं। तो ये इसका जो ट्रीटमेंट्स है वो डॉक्टर्स की हेल्प से किया जा सकता है, तो आप आराम से ट्रीटमेंट्स करवा सकते हैं। Thank you for watching my video. Please subscribe us, like us and share it. Bye bye.